Hello friends, newspaper dictation start होगा फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? पापा को इतना तो समझना चाहिए ना। पति के लिए काम करके टूट भी जाएँ, लेकिन उन्हें मेरा जन्मदिन तक याद नहीं। घर मेहमान आए, उस दिन रसोई तक में ठिकाना नहीं। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस तरह की अनेक उलझन समस्याएँ हम मनुष्यों के मन मस्तिष्क में उमड़ती घुमड़ती रहती है। अंततः यह सब दुख, हताशा और निराशा का सबब बनता है। जीवन में प्रतिकूल समय संयोग बनते हैं और घटनाएँ घटित होती ही है। कारण जीवन कोई शॉपिंग मॉल नहीं है जो हम मनपसंद चीज़ शॉपिंग बास्केट में रख लें। जीवन सांप सीढ़ी की भांति है। पासा फेंकने पर कौन सा अंक आएगा और उस अंक पर सीढ़ी होगी कि सर्प का फन, निश्चित नहीं होता। जीवन में अनपेक्षित प्रसंग, घटनाएँ होती ही रहेंगी। इनसे दुखी होने की बजाय हँसते हुए उपस्थित हालात को स्वीकार करने वाला ही सच्चा वीर है। हम बाइक से घर से निकले और तभी इंद्रदेव की कृपा से बारिश शुरू हो जाए तो इसे बंद तो नहीं कर सकते। हाँ, रेनकोट की मदद से खुद को बचा सकते हैं। गर्मी की तपती दोपहर में तपिश कम नहीं कर सकते, लेकिन छाया की व्यवस्था ज़रूर कर सकते हैं। इसी तरह किसी व्यक्ति के स्वभाव और इसके चलते पेश आने वाली परिस्थितियों को नहीं बदल सकते। हाँ, हमारे पास ऐसे उपाय होने चाहिए ताकि व्यक्ति के स्वभाव व हालात की मार हमें परेशान न करे। इसका श्रेष्ठतम उपाय है स्वीकारना।
जीवन में अनेक महत्वपूर्ण पल पड़ाव आते जाते हैं, जिन पर हमारा वश नहीं होता, लेकिन हम स्वीकार कर लें तो समस्या नहीं रहती। उदाहरण के लिए नाम को ही ले लीजिए, उसमें हमारी पसंद नापसंद कहाँ होती है, फिर भी उसे स्वीकार कर लिया तो आनंद ही होता है। मेरे एक परिचित का नाम है कचरा भाई। हमारे बेटे को किसी की नज़र ना लगे, ऐसी मान्यता के चलते माता पिता ने यह नाम रखा। स्कूल में सहपाठी मजाक उड़ाते चिढ़ाते थे, लेकिन कचरा भाई हँसते रहते। उन्हें कोई दिक्कत नहीं हुई, क्योंकि उन्होंने स्वीकार कर लिया था कि लोग तो बोलेंगे ही। वैसे तो बात मनुष्य को सबसे अधिक दुखी करती है, वह है सामने वाले व्यक्ति का व्यवहार बर्ताव। कोई हमें चाहेगा कि नहीं, आदर देगा कि नहीं, सम्मानजनक तरीके से पेश आएगा कि प्रतिकूल रवैया होगा। रोज़मर्रा के जीवन में पेश आने वाले ऐसे हालातों पर भी हमारा कहाँ कोई नियंत्रण होता है। खुद के विचार और आचरण के अलावा दूसरा कुछ भी हमारे अपने हाथ में नहीं होता, इसलिए हमेशा अपना रवैया व्यवहार अच्छा रखने के लिए प्रयत्नशील रहें। साथ ही दूसरे से इस तरह के व्यवहार की कतई भी अपेक्षा न रखें। भगवान श्री रामचंद्र जी अयोध्या के युवराज बनने को थे। इसी बीच यकायक कैकेयी के मुख से वरदान वाले शब्द बाण निकले, युवराज तो भरत ही बनेंगे और रामचंद्र तुम्हें चौदह वर्ष के लिए वन जाना है। ये आघात छोटा न था। रामचंद्र जी का प्रतिभाव कैसा था, तुलसीदास जी ने लिखा है, मन मुस्काई भानु कुल भानु, राम सहज आनंद निधानु। रामचंद्र जी तो मुस्कुरा रहे हैं, आनंदित हैं। क्या किया उन्होंने? परिस्थिति को हँसते हुए स्वीकार किया। इसका अर्थ यह नहीं है कि हाथ पर हाथ रखकर किस्मत के सहारे बैठे रहें। परिस्थितियाँ अनुकूल बनाने के लिए प्रयासरत रहें। इस पर भी सफलता न मिलने पर कोई शोक न करें। प्रमुख स्वामी महाराज के जीवन में मैंने यह बात प्रत्यक्ष देखी कि वे हर कार्य में अगाध पुरुषार्थ करते थे, लेकिन परिणाम हमेशा ईश्वर पर छोड़ देते थे। सफलता मिले, वाह वाह हो तो भी भगवान को श्रेय देते और विफलता मिले तो उसे भी भगवान का प्रसाद समझकर सहर्ष स्वीकार करते। यही कारण था कि उन्हें कभी किसी ने दुखी, निराश अथवा निरुत्साहित नहीं देखा। आइए हम भी इस मार्ग का अनुसरण कर जीवन के प्रत्येक क्षण का आनंद लें, गौरव के साथ जिएँ। पैरा। जीवन में सफलता का सकारात्मक सोच और आशावादी होने से सीधा संबंध है। अकादमिक क्षेत्र हो या फिर पेशेवर जीवन, आशावादी लोग बाकियों से आगे रहते हैं। विभिन्न शोध बताते हैं कि सभी लोग आशावादी हों यह ज़रूरी नहीं है, लेकिन दिमाग को सकारात्मक होने के लिए प्रशिक्षित कर सकते हैं, यानी आशावादी होना सीखा जा सकता है। किंग्स कॉलेज ऑफ लंदन के शोधकर्ताओं का एक अध्ययन बताता है कि व्यक्ति में 25 फ़ीसदी आशावाद उसका खुद का होता है। इसके बाद हमारी सकारात्मकता को प्रभावित करने वाले सामाजिक, आर्थिक स्थिति जैसे कई पहलू होते हैं, जो अक्सर हमारे नियंत्रण में नहीं होते, लेकिन फिर भी हम अपने आशावाद को बढ़ा सकते हैं और ज़िंदगी के प्रति सकारात्मक रवैये को विकसित कर सकते हैं। स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर लीह विस कहते हैं कि कुछ लोग स्वाभाविक या प्राकृतिक रूप से आशावादी होते हैं, लेकिन कई लोग आशावाद को सीख भी सकते हैं। लीह के मुताबिक इसका सबसे अच्छा तरीका है अपने काम और जीवन में एक उद्देश्य तलाशना। जब हमारे काम से कोई उद्देश्य जुड़ा होता है या हम किसी उद्देश्य के साथ जीते हैं तो हम खुद में ज़्यादा सकारात्मक महसूस करते हैं। शोध बताते हैं कि पॉजिटिव मूड का संबंध हमारे दिमाग की बाएं हिस्से की गतिविधियों से होता है, जबकि नकारात्मक भावनाओं का संबंध हमारे दिमाग के दाएं हिस्से से है। The journal of personality and social psychology में प्रकाशित एक अध्ययन भी बताता है कि हमारे दिमाग की गतिविधियों का पैटर्न यह तय करता है कि हम किस परिस्थिति पर कैसे प्रतिक्रिया देंगे। अध्ययन में जिन लोगों ने मनोरंजक फिल्में देखी, उनमें दिमाग का बायां हिस्सा ज़्यादा सक्रिय रहा, जिससे अच्छी प्रतिक्रियाएं आईं। वहीं जिन्होंने अवसाद वाली फिल्में देखी, उनमें दायां हिस्सा ज़्यादा सक्रिय रहा और उन्होंने नकारात्मक भावनाएं ज़ाहिर की। लेकिन सोचने समझने की प्रक्रिया में बदलाव कर आप दिमागी गतिविधियों को नियंत्रित कर सकते हैं। इसके लिए अपना सकते हैं इनमें इसमें ये चीज़ें कर सकते हैं। स्टॉप।